उत्री इसराइल पर हिजगुला ने अपने हमलों से एक कहर बरपाया हुआ है। बड़ा सवाल है क्योंकि हिजगुला ने अपने भीशन हमलों से आईडियफ को छकाया हुआ है। पर ताबर तोड हमले कर दिये। हिजगुला का कहना है कि इस हमले में कई इसराइली सैनिक मारे गए है या फिर घायल हो गए है। बड़ी बात ये है कि हिजगुला ने इस हमले के अलावा एलेथ हशाहार जो उत्तर पस्चिम साफेद में है यहां पर आईडियफ की एक बिल्कुल नई 91 डिविजन के ऊपर आत्म घाती ड्रोन्स का एक जथा दाग दिया। हिजगुला का कहना है कि यहां पर भी इस्राइली सैनिक और उनके अधिकारी इकठा हो रहे थे जिन पर ये हमला किया गया। वहीं दूसरी तरफ इन हमलों को लेकर इसराइली मीडिया का कहना है कि हिजबुल्ला के ये ड्रोन हशहार इलाके में आकर गिरे हैं जिन में एक इसराइली सैनिक गंभीर रूप से घायल हो गया है वहीं इस हमले को लेकर इसराइली सैना का कहना है कि इस हमले में उसका एक सैनिक गंभीर रूप से घायल हुआ है लेकिन हिजबुल्ला के हमलों के बीच इराक की तरफ से भी इसराइल पर एक ड्रोन दागा गया था जिसे हवा में ही मार गिराय गया है हाला कि हिज़गुला के हमलों को लेकर आईडियफ का कहना है कि उसने इसरा ड्रोन लोवर गैलिली के आसमान में मार गिराया जो एक समवेदन शील्ड सैन ने अड़े के पास मंड़ा रहा था आईडियफ के मताबिक ये ड्रोन लेबनान से इसराइल में गुसा था और उसे साखनीन इलाके में मार गिराया गया बड़ी बात ये है कि जिस इलाके में ये ड्रोन गुसा था वहाँ पर इसराइल की डिफेंस कमपनी राफेल की एक महतुपून फैक्टरी है और ऐसा माना जा रहा है कि हिजबुला का टारगेट यही कमपनी थी और जब हिजबुला का ये ड्रोन इसराइल की सीमा में गुसा तो साखीम के पास हवाई हमलों के साइरन तो बजे ही साथ ही लेबनान बॉर्डर से लगी सीमा के 25 किलो मेटर के दाएरे में भी अलर्ट जारी कर दिया गया हाला कि इस ड्रोन को इंटरसेप्ट करके उसे हवा में ही मार गिराए गया जारी कि अवा भ्रोन को इस। जान जारी क्रदास है भी अलर्ट जाए ऑगाट में भी लूंड़े हम उसे आ ब कले अञुछ बश्राट से खेत कि अचतर खले किसे ओशाशन से वाटर से वाड़े में ही लेक दज़े जल.